किसान भाइयों नमस्कार, Malwa Farm में आपका स्वागत है। ये वीडियो बना रहे हैं तालीवाल dairy farm पे। खुशदीप भाई हमारे साथ मौजूद हैं। आज इनके पास टॉप क्वालिटी की ब्रीडेड HF गायें, जिनका बैकग्राउंड फार्म का रहेगा, सारा कुछ बैकग्राउंड आपको बताया जाएगा। ये गायें सेल के लिए available है, क्या रेट में गायें आपको मिलेगी, कितने दूध की गायें रहेगी, ब्रीड का क्या बैकग्राउंड रहेगा, उसके बारे में ये वीडियो है। इधर जो अंदर आप गायें देख पा रहे हो, ये गायें यहाँ से सेल हो चुकी है Maharashtra के लिए और ये गायें सेल के लिए available है। अगर आपने गायें खरीदनी है तो स्क्रीन पे जो नंबर आ रहा है उस नंबर पे संपर्क करके इनसे ऑनलाइन या ऑफलाइन गायें खरीद सकते हो। इधर भी जो आप काफ़ी अच्छी ब्रीड की गायें देख पा रहे हो, ये गायें भी उन गायें के साथ सेल होकर Maharashtra जा रही है। तो भाई साहब से बात करेंगे, वो आपको गाय के बैकग्राउंड के बारे में बताएंगे, गाय के रेट के बारे में बताएंगे। तो आइए इनके साथ बातचीत करते हैं। नमस्कार जी, क्या हाल है खुशदीप भाई?
नमस्कार भाई साहब। बहुत अच्छे जी, बहुत है
Maharashtra कहाँ भेज रहे हो गाय?
जी। जी इनमें से दो गायें तो दौन जा रही हैं जी, बाकी बारामती जा रही हैं गायें जी।
टोटल कितनी गायें जा रही है जी?
छः गायें जा रही हैं जी।
और सेल के लिए available कितनी है?
सेल के लिए ये जो ऊपर हैं चार पांच गायें जी, और बाकी पांच गायें छः बाहर हैं जी। टोटल दस ग्यारह एनिमल हैं।
दूध की एवरेज और रेट की एवरेज क्या आएगी जी?
दूध की एवरेज जी जो अभी सेल के लिए available हैं गायें, वो सभी की सभी सर थर्टी के जी प्लस की गायें हैं। ज़्यादातर मिनिमम गायें यानी थर्टी फाइव टू फोर्टी के जी की हैं।
और रेट की एवरेज इनकी क्या आएगी जी?
रेट सर इनकी एवरेज मान के चलो कि हमारे पास समथिंग सेवेंटी फाइव सेवेंटी से स्टार्टिंग होगी गाय की रेट की। इनमें से एक दो गाय ही हैं सेवेंटी फाइव और एट्टी के अराउंड, बाकी गायें सर नब्बे एक लाख और एक लाख से प्लस की रेंज की है। और दूध भी चालीस लीटर से अब और दो दांत चार दांत fully breeded fully recorded animal है सर।
ब्रीड के बारे में, सीमन के बारे में आप काफ़ी अच्छी नॉलेज रखते हो जी।
हाँ जी सर।
तो किसान भाइयों को क्या बताना चाहोगे कि एक सही टॉप क्वालिटी की 40 लीटर वाली ब्रीडेड HF गाय की पहचान क्या होती है?
सर कहने को तो सभी लोग बोल देते हैं, जैसे कि फर्स्ट टाइमर बछड़ी को ही बोल देते हैं चालीस लीटर दूध, और किसान भाई फ़ोन करके कहते हैं कि हमें ताज़ी जनी हुई चाहिए, दूध भी चाहिए नीचे रेडी। सर जैसे जे बछड़ी है, आप ज़्यादा ना मानो कि जे आराम से मेरी गारंटी है कि चालीस लीटर जब जे एक मंथ की ब्याई होगी ये तभी जा बढ़ेगी चालीस लीटर पर, ठीक है। ऐसी बछड़ी निकाल देती है चालीस, लेकिन जब ये पाँच दस दिन की ब्याई हुई होगी ये भी बीस पच्चीस लीटर पर ही होगी सर, क्योंकि अगर आपने Milking करके लेनी है तो कम से कम वो गायें पच्चीस दिन की एक मंथ की ब्याई हुई होगी, ठीक है। पाँच सात दस दिन की ब्याई हुई गायें सर कभी भी इतने दूध पर नहीं जाती और हर एक बछड़ी सर इतना दूध नहीं देती। अगर ब्रीड में होगी तो वो दूध भी निकालेगी और अडर सर साइज फिक्स होना चाहिए और टांगों के ऊपर ही समाप्त होना चाहिए। और जैसे इसके थनों में गैप है और आगे तक सर अडर की लंबाई है, ये होना जरूरी है सर। और इसका लेग स्कोर देखो ऊपर से बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट आ रहा है और पाँव देखो बिल्कुल शुद्ध और मजबूत पाँव है बछड़ी के। और ये जो थनों के बीच में गैप है ना सर, देखो एक डेढ़ गेट का गैप है आंचल के बीच में। अगर ये स्पेस होगी, इसको हम पंजाबी में डिग्गी बोलते हैं, अगर ये गाय के डिग्गियों में स्पेस होगी ना तभी दूध बनेगा। और ये पेटा सर साइड पोज ये होना जरूरी है गाय का, बछड़ी का, फर्स्ट टाइमर का भी, जिसका ये पेटा जितना लंबा है। और आप किसान भाइयों ने भी देख लेना है, जो गाय अच्छा दूध देती है उसका पेटा हमेशा ही इस लंबाई में रहेगा ही रहेगा। और बीसीए सर ऊपर से प्रॉपर होना चाहिए गाय में, गारंटी हमारी है दूध देगी गाय वो।
तो इस गाय का ये लैक्टेशन फर्स्ट है,
फर्स्ट टाइमर है सर, और ये खुद स्ट्राइकर की है बछड़ी जी, दो दांत है जी
दांतों में जी कितना दूध करेगी टोटल?
सर। दूध तो ये ज़्यादा करेगी, हम चालीस बोल कर देंगे।
चलाओ जी।
रेट सर जे बछड़ी एक लाख चालीस हजार रुपये में सेल करेंगे जी, फिक्स प्राइस है इसका। अभी इसके दिन पड़े हैं, मान के चलो कि एक वीक इसका नाइन मंथ पूरे होने में बाकी है। अगर कोई दो चार दिन ऊपर ले जाए, दस दिन भी ले सकती है, और पाँच सात दिन तो बड़े आराम से ये बछड़ी सर ले जाएगी। और बाकी सर इसको सेक्स सीमन लगा हुआ है बछड़ी को, अडर अच्छा डालना स्टार्ट करा है। अडर की चढ़ाई देखो, किसी भी ब्रीडेड आदमी ने या मान के चलो किसी भी किसान भाई ने न्यू फार्म स्टार्ट करना है तो बछड़ी की जो दिख है ना सर, ऊपर से ये जो स्ट्रेटनेस है और पाँव की इतनी ज़्यादा शुद्ध है, आगे वाली टांग भी देखो बिल्कुल स्ट्रेट आ रही है और पीछे वाली टांग भी स्ट्रेट आ रही है। इतनी स्ट्रेटनेस, इतनी शुद्ध बछड़ी कहीं पर भी नहीं जल्दी से मिलेगी सर, हमको खुद को भी नहीं मिलती सर। ये सेकंड टाइमर है, चार से छः में हो रही है दांतों में, ये रात की ब्याई है सर।
जी।
और इसका सुबह हमने बारह तेरह लीटर खीस निकाला है, बाकी सर कच्चा दूध जिसे बोलते हैं बाकी छोड़ दिया था। ये गाय का फर्स्ट टाइमर का सर पैंतीस लीटर से प्लस दूध किया हुआ है।
अब टोटल कितना कर जाएगी जी?
और सर ये इस मरतबा सेकंड टाइमर है, दूध सर इसने चालीस लीटर के अराउंड एवरेज दूध में रहना है, फोर्टी फाइव के जी के अराउंड सर ये पीक को जाएगी।
क्या रेट पे सेल करोगे भाई आप?
इसकी सर सर दाम इसका जो मर्जी करे जाए, हाँ, मान के चलो जैसे इधर ऐसी गायें सेल करते हैं हम, हम एक लाख तीस पैंतीस हज़ार में भी गायें सेल करते हैं ऐसी। ये गायें सर जो जेन्युइन फिक्स प्राइस है वो सर एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये में दे देंगे, विद फीमेल काफ है सर, फीमेल काफ है। इसका ऑर्डर भी देखो ऊपर ही समाप्त है, चारों थन स्ट्रेट है और साइड पोज इसका भी सर साइड से देखो कि कितना बड़ा है बछड़ी का, और बीसीएस एकदम प्रॉपर है सर। और बीस एक तिरानवे की कोल्ट के सीमन की जर्मनी के बुल की सर, इसके साथ में फीमेल है बछड़ी आगे बैठी है सर, वो भी आप दिखा दो, बिल्कुल ताजी भी आई है सर। ये प्रेग्नेंट गाय है, चार दांत है सर,
चलाओ जी गाय को निकाल लो। कौन से लैक्टेशन में है
सेकंड टाइमर है सर।
और कितना दूध दे देगी अब की बार?
सर ये दूध करेगी गारंटेड 45 के जी गारंटेड, क्योंकि 43 के जी इसने फर्स्ट टाइमर नहीं कर दिया था सर।
रेट जी आपका क्या रेट पे सेल कर दोगे?
रेट सर जे बछड़ी दे देंगे हम एक लाख बीस हज़ार रुपये में, क्योंकि जो हमारे पास सर जितनी भी गायें हैं, मैंने पहले भी स्टार्टिंग में ही बोल दिया कि फुली फार्म का माल होता है। ये भी साइड से चलती हुई दिखा दो, साइड पोज और अडर, और अडर में बेंस और अडर की चढ़ाई और थनों की स्ट्रेटनेस सभी गायें की इक्वल रहती है सर। और फार्म की बछड़ियाँ हैं, इनको सर पहले ही इनकी जो फीडिंग है, मैनेजमेंट है, वो अच्छी हुई होती है सर। और जो इसका भी देख लो, सेकंड टाइमर का भी जो लेग स्कोर मैंने उस, उस बछड़ी का भी बोला था, और ये जो साइड पोज बोला था, एकदम मस्त है सर। दूध जो ब्रीड में है ना, प्रॉपर करेक्टरों में एनिमल है, उसने दूध देना ही देना है, क्योंकि इनका चार चार पाँच पाँच जनरेशन का सर रिकॉर्ड है, इसमें कोई ए-, एक भी परसेंट की इनब्रीडिंग नहीं हुई भी। अगर आपके एनिमल में इनब्रीडिंग ना होगी तो सर उससे आप दूध जितना मर्जी ले लो, फुल्ली आपके पास रिकॉर्ड होना चाहिए। और Punjab में बहुत काम हुआ है सर ब्रीड पर, इसीलिए Punjab की गायें बाहर भी जा रही है और ब्रीड में बहुत ज़्यादा सर सुधार हुआ है। ये सर बछड़ी दो दांत है सर,
और कितने दूध की रहेगी जी?
ये सर दूध करेगी, हम देंगे तीस बत्तीस लीटर की गारंटी। दूध तो सर ये ज़्यादा ही करेगी, क्योंकि ये सर स्ट्रेटनेस तो सभी में ही है, टांगों की वो तो बात ही नहीं है। ये बैक साइड से देखो आप, मजबूत बहुत है सर बछड़ी, बीसीएस भी बहुत है।
रेट जी इस बछड़ी का रेट भाई
रेट भाई साहब ये दे देंगे हम बछड़ी एक लाख दस हज़ार रुपये में। दो दांत है, फेस की क्वालिटी देखो और हाइट देखो, मैं साथ में खड़ जाता हूँ जहाँ तक आ रही है सर, फार्मों से खुली फिरती। ये आज ही बछड़ी आई है घर पर सर, अभी एक डेढ़ घंटा पहले ही बछड़ी आई है और अडर की स्टार्टिंग देखो और ऊपर से चढ़ाई और फिक्स अडर इसने रखना है सर। और आगे इसको सर मिल्स का सीमन लगा है, कन्वेंशन है लेकिन मिल्स का लगा है, प्रॉपर रिकॉर्ड है सर।
और गाय के बारे में बता दो जी।
जे सर इसके साथ में आई है फार्म से गाय, सेकंड टाइमर है, प्योर ओरिजिनल चार दांत है सर।
दांतों में
और इसने सर फर्स्ट टाइमर ने 36 केजी दूध एवरेज किया है, 40 के राउंड गई थी।
कितना दूध करेगी जी?
सी आर आई गलेक्सी के सीमन की सर ये खुद है। और स्किन देखो इसकी कितनी ज़्यादा ब्रीक है और बेंस देखो। और पीछे होकर सर फिर वही चीज़ दोहरा रहा हूँ, ये ऊपर से नीचे तक आप इसका साइड पोज देखो कितना ज़्यादा साइड पोज है, ढाई तीन फीट के करीब है। अडर में बेंस और थन सर अभी कच्ची है, चारों के चारों इक्वल गैप पर। डिग्गियों में स्पेस देखो और स्ट्रेट है सर। ऐसे एनिमल ने सर दूध निकालना ही है, किसी dairy farm से कहाँ से भी कोई परचेज कर ले सर, ऐसा एनिमल लो दूध करेगी।
रेट भाई इसका
रेट सर जे बछड़ी दे देंगे, फिक्स रेट है सर एक लाख पंद्रह हजार रुपये में।
अगर किसी ने लॉट लेना हो ऐसी क्वालिटी का, या फिर जो अंदर गाय खड़ी है, क्या एवरेज निकाल दोगे?
सर ऐसी क्वालिटी का जैसे जे कि चार गायें अंदर खड़ी हैं, ये चार गायें बाहर खड़ी हैं सर। और दूध की एवरेज सर इनकी रहेगी थर्टी एट फोर्टी के अराउंड, लेकर गारंटी देंगे। और लेट, अ, रेट सर इनका रहेगा जे चार गायें वो है, एक ब्याई हुई है, तीन प्रेग्नेंट है, चार जे सर प्रेग्नेंट है। एक लाख पाँच हज़ार की औसत गाय की रहेगी और चालीस लीटर आप मान लो कि गायें एक दूध निकालेगी, सवा तीन क्विंटल दूध दिन का गायें जे डालेंगी डालेंगी बड़े आराम से सर। और इनमें से चार गायें का तो सर सेक्सड सीमन है, एक के साथ पहले ही बछड़ी आ चुकी है। और इनमें से सर आप देख लो कि तीन तो फर्स्ट टाइमर बछड़ियाँ हैं, दो हमने दिखा चुके हैं और एक अभी दिखानी है। बाकी सर दो सेकंड टाइमर चार चार दांत है, दो सेकंड टाइमर छः छः दांत है सर।
वो अंदर गाय बच्चा दे रही है,
वो सर फर्स्ट टाइमर बछड़ी है, बच्चा दे रखा है सर उसने, उसने मेल काफ को जन्म दिया है सर। अभी मैली घेर रही है सर, जे ये दांतों में चार दांत है सर। अभी इसकी थोड़ी बहुत Milking की है, छः सात किलो खीस निकाला है सर इसका भी, और मेल काफ दिया है सर।
ठीक है जी। बच्चा क्या दिया इसने? कितना दूध करेगी टोटल ये गाय?
टोटल सर ये दूध करेगी thirty litre plus, thirty two thirty five.
rate rate भाई इसका
Rate sir अगर किसी ने ये लॉट में लगानी हो उसमें तो सर लॉट में लगा लो, अकेली लेनी है अकेली एक दस की देंगे सर। ये सेकंड टाइमर है सर, अभी दिन पड़े हैं इसके तेईस चौबीस दिन पड़े हैं, छः दांत है सर।
इस गाय का भी देखो, जैसे इसको पहले दिखाया है कि डिग्गियों में इक्वल गैप है सर, बिल्कुल थन स्ट्रेट है, इक्वल गैप है। और साइड पर सर इसका भी देखो इक्वल उतना ही लंबा इसका है सर, बीसीएस प्रॉपर है, स्ट्रेट पूरी है।
ये दूध कितना देगी जी?
दूध सर इसका पैंतीस छत्तीस लीटर फर्स्ट टाइमर का दिया हुआ है सर।
सिंगल का रेट इसका।
अकेली लेनी है किसी भाई ने, ये दे देंगे 95 में सर।
और वो वाइट वाली गाय।
वाइट वाली गाय सर, अकेली गाय किसी भाई ने लेनी है, ये दे देंगे सर हम 85 में।
और दूध इस गाय का
इसका सर 30 लीटर फर्स्ट टाइमर का दिया हुआ है। साइड पोज बार बार कह रहा हूं मैं, इसका भी देखो कितना लंबा है, ऐसा नहीं है कि इतना सा पेटा है, इतना लंबा है। और बेंस देखो जहां पर सर थन बिल्कुल स्ट्रेट है और बैक साइड से देखो बेंस से भरपूर अडर है, देखो कितनी ज़्यादा उभरी हुई बेंस है। ये दो दांत बछड़ी है सर, दो के निकालने स्टार्ट ही करें अभी इसने, दो साल की एज है। साइड पोज इसका भी सर दूर से आप कैमरा मार दो, बड़ी बड़ी गायें जितना फर्स्ट टाइमर का ही है सर। अकेली बछड़ी ले लो ये सर, अकेली बछड़ी एक लाख पाँच हज़ार की दे, देंगे सर हम। लॉट में लेनी है तो लॉट का भी सर हमने रेट बता दिया सभी गाय का सर। और जे बछड़ी और जे बछड़ी सर पैंतीस पैंतीस लीटर दूध की गारंटी पर हमारी पर दी है।
क्या रेट पे सेल करी है जी?
ये सर डेढ़ लाख का जोटा सेल किया है जे और वो सर।
इसका दूध कितना रहेगा जी?
इसका सर फर्स्ट टाइमर का तैतीस चौंतीस लीटर दूध दिया हुआ है, चार दांत है सर, चार दांत ही सर जे है।
और सेंटर में सेंटर में जो गाय खड़ी है बीच में,
जे सर चार दांत है, जे सेकंड टाइमर है सर।
ये क्या रेट पे सेल करी है जी?
जे सर रेट में एट्टी थाउजेंड में सेल करी है सर, ऐसा नहीं कि सेल करके हम रेट कम बता दें, ये एट्टी थाउजेंड में सेल करी है।
और दूध दूध जी इस गाय का।
इसका तीस लीटर फर्स्ट टाइमर का दूध था सर, ब्रूट की बछड़ी है जे खुद। सबसे विनती है कि फर्स्ट टाइमर सेकंड टाइमर फिक्स अडर की ज़्यादा लंबा अडर ना हो वो, और दो दांत चार दांत और हद छः दांत। और जो हमारे पास गायें हैं सर, ये ब्रूसिलोसिस टेस्ट होकर आती हैं फार्मों से, और ज़्यादातर किसानों के साथ क्या होता है कि गायें ले जाते हैं, टेस्ट वगैरह कोई नहीं होता और जाकर रिपीटर की प्रॉब्लम देती है गायें। हमारे पास से कोई गायें लेगा, टेस्ट जहाँ पर भी हम करवा कर देंगे, कोई चार्जेस नहीं है सर। रहने सहने का, घूमने का, खाने पीने का वो भी कोई चार्जेस नहीं सर हम लेते। अकेला जो गायें परचेज करेगा उनकी पेमेंट करनी है, अदरवाइज कोई चार्जेस नहीं है। और बाकी सर सभी किसान भाइयों को हमारे धालीवाल dairy farm की वीडियो देखने के लिए सर धन्यवाद, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें सर, और बताना आपको कि हमारी गायें कैसी लगी और रेट सभी कुछ कैसा लगा, कमेंट करना।